नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Mahatma classes में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम Pashu Paricharak pashupalan से संबंधित 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में पढ़ेंगे जो Pashu paricharakbharti के लिए अति महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर ज्वाइन करना है। तो बिना देर की आज की वीडियो को करते हैं शुरुआत। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन के सामने है, एक कुबड़ वाले ऊँट का वैज्ञानिक नाम क्या है? देखो जो एक कुबड़ वाले ऊँट का वैज्ञानिक नाम हमारे कैमिलस डोमेरिसियन हो जाएगा सी आंसर। बी ऑप्शन जो बता रहे हैं उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, एन बी ए जी आर के अनुसार भारत में ऊँटों की कुल कितनी नस्लें पंजीकृत है? जो एन बी ए जी आर के अनुसार भारत में ऊँटों की कुल कितनी नस्लें पंजीकृत है? बारह, उन्नीस, सैंतीस, नौ। क्या हो जाएगा जल्दी से आंसर बताओ। यहाँ पर ऑप्शन डी नौ हो जाएगा सी आंसर। जो एन बी जी के अनुसार भारत में ऊँटों की कुल नौ नस्लें पंजीकृत है। डी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, विज्ञान की वह शाखा जिसमें पशुओं का प्रबंधन व पालन पोषण का अध्ययन किया जाता है उसे कहते हैं पशु शरीर रचना विज्ञान, पशु चिकित्सा विज्ञान, एनिमल हेडबेडरी, उपयोग सभी। जल्दी से आंसर बताओ क्या हो जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन सी एनिमल हेजबेडरी हो जाएगा सी आंसर। सी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सी आंसर। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। बकरी, वफन, भेड़, चेवन, हिरन, वेनिनस, भैंस, मटन। आपको इनमें से सुमेलित करना क्या हो जाएगा जल्दी से आंसर बताओ क्या हो जाएगा, जल्दी से आंसर बताओ। यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा सी आंसर। डी ऑप्शन जो बता रहे हैं उनका हो जाएगा सी आंसर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, मादा पशु में गर्भधारण से लेकर प्रसव तक के बीच के समूह अंतराल को कहते हैं बधियाकरण, गर्भकाल, गर्भधारण, प्रीमार्टिन। क्या हो जाएगा? जो मादा पशु होता है जो गर्भधारण से लेकर प्रसव तक के बीच के समूह बीच के समय को या अंतराल को क्या कहते हैं? जल्दी से आंसर बताओ क्या हो जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन बी गर्भकाल हो जाएगा सही आंसर। जो मादा पशु गर्भधारण से लेकर प्रसव तक के बीच के अंतर या बीच के समय को गर्भकाल कहते हैं। बी ऑप्शन आपका हो जाएगा सही आंसर गर्भकाल। अगला प्रश्न, ऊंट में आमाशय का कौन सा भाग अनुपस्थित होता है? क्या हो जाएगा जल्दी से आंसर बताओ। जो ऊंट के आमाशय का कौन सा भाग अनुपस्थित होता है क्या हो जाएगा? यहाँ पर ऑप्शन सी ओमेजम हो जाएगा सी आंसर। जो अनुपस्थित रहता है सी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, रुमंती पशुओं में आमाशय के कितने भाग होते हैं? दो, पाँच, एक, चार। जल्दी से आंसर बताओ। जो रुमंती पशुओं में आमाशय के कुल कितने भाग होते हैं? वो हमारे चार भाग होते हैं। डी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से विनिंग किससे संबंधित है? मुर्गों में प्रजनन क्षमता को समाप्त कर देना, गाभिनी मादा पशु के अंतिम ट्राइमेस्टर के अतिरिक्त दाना देना, छोटे पशुओं में सींग रोधक करना, नवजात बछड़े को मां से अलग करके पालना। क्या हो जाएगा? जो विनिंग वह किससे संबंधित है? जल्दी से आंसर बताओ। वह हमारी नवजात बच्चों या बछड़ी को मां से अलग करके पालना विनिंग कहलाता है। आपका ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। आपको इनमें से आपको सुमेलित करना है, क्या हो जाएगा? जल्दी से आंसर बताओ क्या हो जाएगा।
आपका ऑप्शन सी हो जाएगा सी आंसर। सी ऑप्शन जो बता रहे हैं उनका हो जाएगा सी आंसर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, सुअर के मांस को किस नाम से जानते हैं? मटन, वेनिशन, पोर्क, बीफ। जल्दी से आंसर बताओ, जो सुअर के मांस होते हैं या मांस होता है उसे किस नाम से जाना जाता है? क्या हो जाएगा? यहाँ पर ऑप्शन सी पोर्क हो जाएगा सी आंसर। जो सुअर का मांस होता है उसे पोर्क के नाम से जाना जाता है। सी ऑप्शन जो बता रहे हैं उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, ऊँटनी में गर्भकाल की अवधि होती है वो कितनी होती है? 280 दिन, 310 दिन, 490 दिन, 390 दिन। क्या हो जाएगा? जो ऊँटनी में गर्भकाल की अवधि है वह कितनी होती है? क्या हो जाएगा? यहाँ पर ऑप्शन डी 390 दिन हो जाएगा सी आंसर। जो ऊँटनी में गर्भकाल की अवधि है वह हमारे 390 दिन होती है। डी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सी आंसर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, भेड़ व बकरी में नाड़ी दर किस धमनी द्वारा ज्ञात की जाती है? जो भेड़ तथा बकरी में नाड़ी दर है वह किस धमनी द्वारा ज्ञात की जाती है? वो हमारे फिमोरस धमनी द्वारा ज्ञात की जाती है। बी ऑप्शन जो बता रहे हैं उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न आपके सामने, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। बकरी 16 से 17 दिन मध्य चक्र, भेड़ 20 दिन, गाय 23 दिन, ऊँटनी 21 दिन। आपको सुमेलित करना है, क्या हो जाएगा? जल्दी से आंसर बताओ। यहाँ पर देखो जो बकरी है वो हमारे उसका मध्य चक्र 20 दिन होता है। कितना होता है? कितना होता है? 20 दिन होता है। और हमारे भेड़ का मध्य चक्र 16 से 17 दिन होता है। कितना होता है? 16 से 17 दिन होता है। और गाय का हमारा मध्य चक्र 21 दिन होता है और ऊँटनी का 23 दिन होता है। आपका ऑप्शन डी हो जाएगा सी आंसर। डी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, रोमंती पशुओं में स्थायी दांतों की कुल संख्या होती है 34, 40, 32, 22। जो रोमंती पशुओं में स्थायी दांतों की कुल संख्या है वो कितनी होती है? वो हमारे 32 होती है। सी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, गोवंश में गूदे का सामान्य तापमान होता है 40 सेल्सियस, 38 सेल्सियस, 35 सेल्सियस, 42 सेल्सियस। जो गोवंश में गुदे का सामान्य तापक्रम होता है वह कितना होता है? वह हमारे 38 सेल्सियस होता है। बी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, मुर्गी में कुल दांतों की संख्या होती है। जो मुर्गी में कुल दांतों की संख्या वह कितनी होती है? 22, 34, 32 नहीं होते हैं। क्या हो जाएगा? जल्दी से आंसर बताओ क्या हो जाएगा? यहाँ पर ऑप्शन डी नहीं होती है। क्या हो जाएगा? नहीं होते हैं। डी ऑप्शन जो बता रहे हैं उनका हो जाएगा सी आंसर। जो मुर्गी में दांत होते वो नहीं होते। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। आपको सुमेलित करना है। शरीर में कुल हड्डियों की संख्या इधर है और पशुओं का नाम इधर है। आपको सुमेलित करना है, क्या हो जाएगा? जल्दी से आंसर बताओ। देखो जो गाय, देखो जो गाय में शरीर, गाय के शरीर में कुल हड्डियों की संख्या है वह हमारे 208 होती है। कितनी होती है? 208 होती है। और घोड़े में हमारे 200 होती है। कितनी होती है? घोड़े में 200 हड्डियाँ होती है शरीर में। और मुर्गा, मुर्गा में हमारे एक सौ सड़सठ हड्डियाँ होती है और सुअर में हमारे दो सौ चौहत्तर होती है। आपका ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। डी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, मुर्गी में शरीर का सामान्य तापमान होता है। जो मुर्गी में शरीर का सामान्य तापमान है वह कितना होता है? वह हमारे 107 एफ हो जाएगा सही आंसर। सी ऑप्शन आपका हो जाएगा सही आंसर। अगला प्रश्न, गाय व भैंस का औसतन जीवन काल कितना होता है? 12 वर्ष, 20 वर्ष, 40 वर्ष, 20 वर्ष, 10 वर्ष। जो गाय व भैंस का औसतन जीवन काल है वह हमारे 20 वर्ष होता है। कितना होता है? 20 वर्ष। सी ऑप्शन जो बता रहे उनका हो जाएगा सही आंसर 20 वर्ष। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न आपके सामने, कैपरा हिरिकस किस पशु का वैज्ञानिक नाम है? गाय, भैंस, भेड़, बकरी। जो कैपरा हिरिकस वो किस पशु का वैज्ञानिक नाम है? क्या हो जाएगा? यहाँ पर ऑप्शन डी बकरी हो जाएगा सही आंसर। जो कैपरा हिरिकस है वह बकरी का वैज्ञानिक नाम है। डी ऑप्शन जो बता रही उनका हो जाएगा सही आंसर। तो आशा करता हूँ कि क्लास पसंद आई है। अगर पसंद आई है चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत।